और आगे बढ़ लेते हैं, दिल्ली की बात करेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के करीबी bibhav kumar पर मारपीट का आरोप लगाने के कुछ दिनों बाद swati maliwal ने आखिरकार अपनी चुप्पी तोड़ी और न्यूज एजेंसी ए एन आई से बातचीत की, एक इंटरव्यू दिया। swati maliwal ने बताया कि उस दिन दिल्ली सीएम के आवास के भीतर उनके साथ क्या क्या हुआ था।
मैं तेरह मई को सुबह नौ बजे के करीब अरविंद केजरीवाल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी। मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्राइंग रूम में बिठवाया और बताया कि अरविंद जी घर पे हैं और वो मुझसे मिलने आ रहे हैं। फिर दूसरी बार एक और स्टाफ आया, उसने भी मुझे यही बात बोली और मैं वहाँ बैठी हुई थी, आराम से ही बैठी हुई थी। इतने में bibhav kumar जो कि उनके पी एस थे, वो वहाँ पे धनधनाते हुए आते हैं। He entered from the door और वो चिल्लाने लगते हैं और गालियाँ दे रहे थे और उन्होंने मुझे बोला कि तेरी औकात क्या है, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमें मना कर दे, तेरे को तो हम सबक सिखाएंगे, नीच औरत, पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे वो। और उस समय मैं बहुत सकपका गई और मैंने उनको बोला भी कि भाई क्या हो गया, मतलब अरविंद जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया। तो इतना मैंने बोला और इतने में ही उन्होंने हाथ छोड़ दिया। उन्होंने मुझे सात आठ थप्पड़ पूरी ज़ोर से मारे। मैं सोफ़े पे बैठी थी, वो सामने खड़े थे और वो मारे ही जा रहे थे। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया कि क्या हुआ। इतने में मैंने अपने आप को बचाने के लिए अपने पैर से उनको पुश करने की कोशिश करी। तो जब मैंने उन्हें पुश करने की कोशिश करी तो उन्होंने मेरा पैर पकड़ लिया और मुझे नीचे घसीट दिया। उसमें मेरा सर भी जो वो सेंटर टेबल है उस पे जाके टकराया। मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया और मैं चीखती रही, चिल्लाती रही, मैं मदद मांगती रही और मैंने उन्हें इतनी बार बोला कि मेरे पीरियड्स चल रहे हैं, मुझे छोड़ दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। उसके बावजूद वो आदमी नहीं माना। मुझे बताया गया था कि अरविंद केजरीवाल जी घर में हैं और वो मुझसे मिलने आने वाले हैं और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख चीख के हेल्प मांग रही थी, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया। निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई, ऑटो में क्यों नहीं गई, रात में क्यों गई, दिन में क्यों नहीं गई, वो लड़का कौन था। तो इस तरीके की जो विक्टिम शेमिंग है ये हर लड़की के साथ होती है, ये कोई नई बात नहीं है। अब जो उनके सवाल हैं वो ये कहते हैं कि सी सी टी वी फुटेज में तो देखो कैसे चल रही है, सीधी चल रही है, वो जो एडिटेड वीडियो है उसमें तो देखो आराम से बैठी है। तो ये कहना कि वो तेज़ चल रही थी फिर बाद में वो देखो लिम्प कर रही है, मुझे लगता है इससे बुरी विक्टिम शेमिंग क्या हो सकती है। दुख इस बात का है कि दिल्ली की महिला मंत्री ये कहती हैं कि देखो इसके तो कपड़े नहीं फटे, देखो इसके तो सर नहीं फूटा, तो बस अब इसी की कसर रह गई थी, वो भी करवा देते। मैंने कब एफ I R में कहा कि मेरा सर फट गया जी, मैं खूनम खून हो गई? एग्जैक्टली जो मेरे साथ हुआ है, वर्ड टू वर्ड बिल्कुल मैंने वही लिखा है। मैंने ना आगे लिखा ना पीछे लिखा। और मैं अगर गलत हूँ, मेरा मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट मैं चाहती हूँ कि पुलिस करे, उससे सब क्लियर हो जाएगा। मैं बिल्कुल चाहती हूँ कि पुलिस मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट कर ले, क्योंकि मैं इस आरोप के साथ कैसे ज़िंदा रहूँ जिस लड़की ने हमेशा और लड़कियों को हिम्मत दी लड़ने के लिए, आज उसी को तुमने पूरी दुनिया के सामने ऐसे दिखाया कि ये तो झूठे आरोप लगाती है।
How long have you known Bibhav ji?
I know him since two thousand six only.
Since two thousand six.
या
क्या वो बहुत करीबी रिश्ता है उनका अरविंद जी के साथ?
हाँ, स्टार्टिंग में नहीं था, लेकिन uh, अब अरविंद केजरीवाल जी के सबसे बड़े राजदार और सबसे आ, आ, करीबी आदमी इस वक्त bibhav kumar हैं। वो कोई मामूली पीए नहीं है। अगर आप उनका घर देखें तो उनका घर इतना आलीशान उनको घर दिया गया है, इतना तो किसी मंत्री को भी दिल्ली में नहीं घर मिला हुआ है। तो वो एक बहुत रसूखदार और बहुत पावरफुल आदमी है इस वक्त इस पूरी पार्टी में, और पूरी पार्टी उनसे डरती है और उनके ऊपर असॉल्ट का केस पहले भी हो रखा है। तो ये सब बातें हैं। एंड uh, बिल्कुल लोग डरते हैं उनका उनका जो मतलब ऐसा एक पूरी पार्टी में मैसेज है कि अगर विभव नाराज़ हो गया आपसे तो फिर आप ख़त्म हो पार्टी में।
डरती है? क्यों डरते हैं लोग?
हर दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, हर दिन ये बोला जाता है कि मैं बीजेपी की एजेंट हूँ। मैंने कितने बड़े बड़े मुद्दे इस देश में बिना डरे उठाए हैं। हर पार्टी जहाँ पे मुझे गलत लगा मैंने उसके खिलाफ एक्शन लिया है। तो मैं आज बीजेपी की एजेंट बन गई। जिस दिन तक मैंने कंप्लेंट नहीं फाइल करी उस दिन तक मैं लेडी सिंघम थी। मैं इस देश की सबसे महिलाओं में सबसे मुखर आवाज़ थी। और जैसे ही मैंने एक ऐसे आदमी के खिलाफ कंप्लेंट फाइल करी जो पार्टी में बहुत ज़्यादा रसूख रखता है, जो सबका चहेता है, उस आदमी के खिलाफ जैसे ही मैंने कंप्लेंट फाइल करी तो मैं बीजेपी की एजेंट बन गई। ये बोला जा रहा है कि बीजेपी ने मेरे को डराया कि मेरे खिलाफ जो केस है उसमें वो पता नहीं क्या कर देंगे। ऐसा तो महिला मंत्री बोल रही हैं, atishi.
atishi.
ये जो मेरी ट्रोलिंग कराई जा रही है, जो विक्टिम शेमिंग कराई जा रही है, जो रोज़ रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करी जा रही हैं, वो मेरा कैरेक्टर असैसिनेशन करने के लिए करी जा रही हैं। मेरा सब कुछ लुट गया और मैं जहाँ मैंने इतनी मेहनत करी, इतना काम किया, जहाँ पे मैं लोगों के साथ उठती थी बैठती थी, आज वही लोग मेरे परिवार तक पहुँच गए। आज उन्होंने क्या नहीं करा मेरे को डराने के लिए और धमकाने के लिए। मेरा चीरहरण तो मेरा उस घर में हुआ और चरित्र हरण मेरा रोज़ चलाया जा रहा है। एमपीशिप की कोई लालसा नहीं है। ये मुझे प्यार से बोलते तो मैं हर हाल में रिज़ाइन कर देती, मुझे कोई समस्या नहीं है। मुझे नहीं लगता कि कोई पद में मैं बंधी हूँ, मेरे को लगता है कि मैंने बहुत काम किया है और मैं काम बिना पद के भी कर सकती हूँ। लेकिन जिस तरीके से इन्होंने मुझे मारा और पीटा है, अब चाहे दुनिया की कोई शक्ति लग जाए, मैं किसी भी हाल में रिज़ाइन नहीं करूँगी।